तो फाइनली BCCI ने अरजुन अवार्ड और राजीव गांदी खेल रूत्म अवार्ड के लिए नाम भेज दिये हैं कौन है वो चार नाम बदाएंगे आपको इस पूरी वीडियो में एंट तक आप ये वीडियो देखना स्वाइद है आपका बातन बॉल में मैं हूँ आपके साथ क्रकेट वादा प्रशांट अब BCCI ने राजीव गांदी खेल रूत्म के लिए रोहिज शर्मा का नाम बेजा है जहां रोहिज शर्मा का नाम बेजा गया है राजीव गांदी खेल रूत्म अवार्ड के लिए पहला है टीम इडिया के गबबर यानी शिखरदवन, शिखरदवन शानदार परफॉर्मेंस कर रहे हैं लगातार, वर्ड कप में भी अच्छा कर रहा है, चोटिल होने तक उससे पहले तक और बाखी फॉर्मेंस में भी अच्छा कर रहे हैं, इसके बाद दूसरा नाम है भार का ही इंट्रेस्टिंग नाम है, वो है महीला किलाडी दीपती शर्मा, और राउंडर है वो, और पिछले तीन साल से टीटवन ये ओन डे में शानदार परफॉर्मेंस कर रहे हैं दीपती शर्मा, तो उनका नाम रिकमेंड करा गया है, आपको इस बीच में बता दे, कि 2018 में अर्जुन अवर्ड से शिखर धवन चूप गए थे, तो इनके पास शांदार मौका है, साथ की दूसरा important point ये है, कि साल 2016 से लेकर साल 2019 तक का सभी खिलाडियों का performance देखा जाएगा, और उसे क्याधार पर ये अवर्ड्स मिलेंगे, तो आपको ये भी बता दे कि विराट को साल 2019 में खेल गरतिन अवर्ड मिल चुका है, तो ये नाम BCCI दूरा शिफारिश की गई है, नामों के अब देखना होगा कि इनमें से किन खेलाडियों को मिलते हैं, कौन देश का नाम इन अवर्ड में रौशन करता है, मैदान पे तो करी रहे हैं, तो फिला, आपको ये वी ये छेम से मैं सानिंग You, अ